Hello students, welcome to New Era Maths classes. आज के लेक्चर में हम 10.3 एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे, यानी कि लास्ट के थ्री क्वेश्चंस रहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए मैं इनको भी करवा रही हूँ। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में जो 10.4 स्टार्ट करेंगे, तो आज हम 10.3 करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन दे रखा है, find the area of the loop x is equal to a into 1 minus t square, y equal to a t into 1 minus t square. तो सबसे पहले हम सिमेट्री चेक करते हैं और सिमेट्री के लिए हमें t को माइनस टी में चेंज करना होता है। तो x को अगर मैं t को माइनस टी पुट कर लेती हूँ तो x change नहीं होगा, x की वैल्यू x ही आ जाएगी क्योंकि t square है, और y जो है वो चेंज हो जाएगा माइनस वाई में। इसका मतलब x आपके पास इवन फंक्शन है, है ना, और y, y is an odd function. Okay, so जो Curve है वो सिमेट्रिकल अबाउट x axis होगा। Curve is symmetrical about x axis. Okay, second हम चेक करते हैं कि ओरिजिन से पास कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो हम यहाँ पे x को ज़ीरो ले लेते हैं क्योंकि ओरिजिन पे x और y दोनों ज़ीरो होते हैं, है ना। X को अगर मैं ज़ीरो पुट करती हूँ, so y a minus a into one minus t square equal to zero, means a इधर आके ज़ीरो हो जाएगा और t की वैल्यू आ जाएगी प्लस इक्वल टू वन और t आ जाएगा plus minus one. T square equal to one and t equal to plus minus one. T की यही वैल्यू जो हमने यहाँ पे फाइंड आउट की है x को ज़ीरो पुट करने के बाद, ये आपको y में पुट करनी है। T is equal to one पे y क्या आ रहा है, t को अगर मैं यहाँ पे वन पुट कर रही हूँ then y zero and t equal to minus one पे इस पे भी y zero आ रहा है। इसका मतलब x और y की वैल्यू ज़ीरो आ रही है कब, जब t equal to plus minus one होगा, है ना। तो x और y किस पे होते हैं, ज़ीरो ओरिजिन पे होते हैं। That means Curve जो है वो पास करेगा ओरिजिन से, Curve passes through origin. And क्योंकि t की दो वैल्यूज पे, two real and different values पे, अ, जो है वो Curve ओरिजिन से पास कर रहा है, इसका मतलब जो ओरिजिन है वो किस टाइप का होगा, नोड टाइप का। जो ओरिजिन की जो नेचर आएगी, नेचर ऑफ ओरिजिन लिख सकते हो, nature of origin is node, यानी कि यहाँ, अ, ओरिजिन पे ब्रांचेज Curve की कट करेंगी, है ना। थर्ड हम निकाल लेते हैं इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स। अब हमें चेक करना है कि Curve एक्सिस पे जो है वो कहाँ पे कट करेगा। यहाँ पे हम ले लेते हैं y is equal to zero, ठीक है। तो अगर y को ज़ीरो ले रहे हैं हम, then y की वैल्यू को zero equal to zero put करिए, one minus t square equal to zero implies that t equal to zero या फिर one minus t square equal to zero. Okay, then t equal to zero यहाँ पे, और यहाँ से वैल्यूज आ जाएंगी t equal to plus minus one. यही वैल्यूज आप x में पुट करिए, for t equal to zero x is equal to a and t is equal to plus minus one x is equal to जो x की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। इसका मतलब जो x axis पे Curve है वो या तो ज़ीरो पे कट करेगा x axis को या फिर a पे कट कर रहा है, है ना। तो पॉइंट आ जाएंगे यहाँ से at x axis zero zero and a zero. Okay, और हमें y axis पे चेक करना है तो हम x को ज़ीरो लेके चलेंगे। X को ज़ीरो पुट करते हैं, then t की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, प्लस माइनस वन। और ये t की वैल्यू पुट करते हैं इन y में, पुट इन जो value of y, y is equal to a t one minus t square, then हमें मिल रहा है यहाँ से y equal to zero. Means जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो y की वैल्यू भी ज़ीरो आ रही है, है ना। इसलिए जो Curve है वो y axis को केवल ओरिजिन पे मीट करेगा। Curve meets y axis at origin, only origin पे मीट करेगा, इसके अलावा किसी पॉइंट पे जो है वो Curve मीट नहीं करेगा, है ना। इसके बाद हम क्या कर लेते हैं Astmptotes. अगर मैं t को इन्फिनिटी ले लेती हूँ then x tends to infinity. अगर t को इन्फिनिटी लिया तो x हमारा इन्फिनिटी को टेंड करेगा, बट y की कोई फाइनाइट वैल्यू नहीं आएगी। उसी, अगर उसी वैल्यू के कॉरस्पॉन्ड देखें तो y की कोई भी वैल्यू नहीं आएगी यहाँ से finite, then y does not have finite value. ठीक है, तो y की कोई फाइनाइट वैल्यू नहीं है, देयरफॉर यहाँ पे कोई Astmptotes एग्जिस्ट नहीं करेगा। Curve सेम टू सेम आप y tends to अगर जीरो ले रहे हैं तो x की भी कोई फाइनाइट वैल्यू नहीं होगी, तो Curve has no Astmptotes. Okay, and इसके बाद हमें यहाँ पे निकालना है fifth point, is a special point. देखिए अभी हमें सिर्फ इतना पता चला है कि ये जो Curve आप बना रहे हो ओरिजिन पे मीट कर रहे हैं और ए जीरो पॉइंट पे मीट कर रहे हैं। ओके, और इस पे जो है वो नोड बनाएगा, मीन्स जो Curve की ब्रांचेज हैं वो कुछ इस तरह से होनी चाहिए। क्लियर, यहाँ पे नोड बना रहा है। इसके बाद हम क्या चेक कर सकते हैं, इसके बाद आप dy by D x यानी कि स्पेशल पॉइंट, उसे हम टेंजेंट फाइंड आउट कर सकते हैं, है ना। तो फिफ्थ हम निकाल लेते हैं स्पेशल पॉइंट। इसके लिए हमें चाहिए dy by D x, और dy by D x कैसे आएगा, dy by D t divide by d x by d t. Okay, तो आप वहाँ से डेरिवेटिव कीजिए और इनको डिवाइड कीजिए। मैं यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यू लिख रही हूँ, आएगी three t square minus one divide by टू टी। हाँ जी, ये वैल्यू आ रही है d y by d x की। तो हमें यहाँ से क्या लेके चलना है, इसको जीरो पुट कर देना है, यानी d y by d x equal to zero का मतलब क्या होता है कि tangent at curve parallel to x axis. तो अगर मैं यहाँ पे लेके चलती हूँ d y by d x is equal to zero, implies that जो वैल्यू आ रही है three t square minus one equal to zero, मतलब मुझे यहाँ से टी की वैल्यू मिल जाएगी plus minus one by root three. Okay, तो टी की इस वैल्यू पे हम एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे, वहाँ पे हमें मिलेगा, जैसे कि अगर आप टी की वैल्यू पुट कर रहे हो वन बाई रूट थ्री, तो आपको यहाँ पुट करती हूँ तो एक्स की वैल्यू आती है टू ए बाई थ्री और वाई की आती है plus minus two a upon three root three. तो यहाँ पे यानी कि इन दो पॉइंट्स पे जो है वो parallel to x axis tangent आएगा, इस तरह से जो दोनों पॉइंट मीट करेंगे। थोड़ा सा इसको, अ, पॉइंट्स को यहाँ पे लेके चलेंगे हम, मान लेते हैं कि पॉइंट हमारे यहाँ पे आएंगे और माइनस में इधर, इसका मतलब जो Curve है वो इसको इस, अ, टेंजेंट को टच करता हुआ निकलेगा, है ना। इस पॉइंट पे हमें टेंजेंट मिल गया है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, और ये हमें पता है कि यहाँ पे जो Curve इस शेप में जा रहा है क्योंकि यहाँ पे नोड बन रहा था ओरिजिन पे, और ये हमने parallel to x axis tangent find out कर लिया है। ओके, अब यहाँ पे जाके यानी कि ए जीरो पॉइंट पे क्या पोजीशन लेने वाला है Curve, तो मुझे इस पैरेलल टू वाई एक्सिस भी ऐसा वो जो है वो टेंजेंट चाहिए। उसके लिए हम क्या करते हैं, d y by d x को, अ, हम इन्फिनिटी पुट करते हैं, इससे हमें टेंजेंट मिलता है पैरेलल टू वाई एक्सिस। तो d y by d x को अगर आप इन्फिनिटी पुट कर रहे हो तो d x by d y क्या हो जाएगा, equal to zero, means two t by three t square minus one equal to zero and t equal to zero. T equal to zero अगर मैं पुट करती हूँ एक्स और वाई में, टी को जीरो पुट किया, एक्स की वैल्यू ए आ रही है, और टी को जीरो पुट किया तो हमारे पास वाई की वैल्यू जीरो आ रही है। X is equal to A and y is equal to zero, means इस पॉइंट पे parallel to y axis, this A zero point पे पैरेलल टू वाई एक्सिस ऐसे जो है वो टेंजेंट मिल जाता है हमें। तो इस लाइन को भी इस पॉइंट पे ये जो Curve है वो टच करके निकलेगा, यानी कि ये शेप लेगा आपके पास this Curve. ऑलराइट, ये बन जाता है भाई आपका Curve। और ओ ए अगर मैं यहाँ पे लेती हूँ, मुझे चाहिए area, area of Curve is equal to two time कर लेते हैं, टू टाइम लिमिट क्या लेके चलेंगे हम यहाँ पे, लिमिट एंड दिस। देखिए यहाँ पे x में अगर कार्टेशियन फॉर्म में होता तो हम x की जो हो वो लिमिट जीरो टू ए ले लेते और हमारा जो क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। मुझे यहाँ पे t की लिमिट अप्लाई करनी है, है ना। तो t, तो यहाँ पे जो अब हमें इसकी लिमिट देखनी है कि t की लिमिट आप क्या लेके चलोगे, क्योंकि यहाँ पे लिमिट होती है t one to t two y d x by d t into d t. ये, ये फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है इसके, अ, जो एरिया के लिए। तो यहाँ पे x और y की वैल्यू 0 कब आई थी, जब मैंने t को लिया था यहाँ पे इक्वल टू 1। T को जब हमने इक्वल टू 1 पुट किया था तभी हमारे पास x और y जो है वो 0 आए थे। ओके, और t को जब हमने, अ, 0 लिया तब हमारे पास ये पॉइंट आया था ए जीरो। तो यहाँ पे t कितना है, t equal to 1, t equal to 1 और here t is equal to 0 at this point. तो यहाँ पे लिमिट आ जाएगी आपके पास 2 इंटू 0 टू 1, y की वैल्यू पुट कीजिए a t one minus t square और d x by d t means आप इसका डेरिवेटिव करेंगे तो डेरिवेटिव क्या बन जाएगा, 1 का 0 minus two a t with respect to t आपको इंटीग्रेट करना है। तो इसका आपको इंटीग्रेशन करना है, यहाँ से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे टी स्क्वायर हो जाएगा, टी स्क्वायर की मल्टीप्लाई दोनों के साथ कीजिए और यहाँ पे इंटीग्रेट कीजिए and put this limit 0 to 1 and then you get find the area of this curve. देखिए क्वेश्चन फिफ्थ है, आपको एरिया फाइंड आउट करना है। एक्स दे रखा है a sine square t, y दे रखा है, अ, a sine cube t by cos t and bounded by this curve and its asymptote is 3 pi a square by 4 आना चाहिए। ओके, ये एरिया आपको फाइंड आउट करना है, ये आना चाहिए किस किस के बा-, किससे बाउंड कर रहा है, इस कर्व से और इसके एसिम्प्टोट से। तो सबसे पहले आप कर्व को ट्रेस कीजिए। फर्स्ट पॉइंट हम सिमेट्रिक चेक करते हैं क्योंकि x यहाँ पे हमारा इवन फंक्शन है। इवन फंक्शन क्यों है, क्योंकि साइन की पावर 2 है, है ना। अगर आप माइनस टी में पुट कर रहे हो तो भी वो पॉजिटिव होके आएगा। और y कैसा है, ऑड फंक्शन, क्योंकि साइन की 3 पावर है। y is a odd function, so curve is symmetrical about x axis. Okay, और सेकंड हम चेक करते हैं कि ओरिजिन से पास कर रहा है कि नहीं। तो अगर मैं t को 0 पुट करती हूँ तो x भी मेरे पास 0 आएगा और y भी 0, क्योंकि sin 0 0 and sin 0 is also 0, cos 0 1 हो जाएगा। तो x और y दोनों 0 आ रहे हैं t की 0 वैल्यू पे। So curve pass through origin. Okay, third हम निकालते हैं इंटरसेक्टिंग पॉइंट। अगर मैं y को 0 ले लेती हूँ, that means a sine cube t divide by cos t equal to 0 implies that sin t equal to 0 and t equal to 0. T equal to 0 value आप x में पुट कीजिए, for t equal to 0 जो है वो x भी क्या आ रहा है, 0 आ रहा है। इसका मतलब जो हमारे पास, अ, x axis को जो कट कर रहा है कर्व, वो केवल ओरिजिन पे कट कर रहा है ना।
Therefore curve meets x axis at origin. Alright, second हम x को जीरो ले लेते हैं, y की वैल्यू निकालते हैं। X को जीरो लेंगे तो sin square t equal to zero implies that sin t equal to zero and t यहाँ से आ जाएगा t equal to zero. T को यहाँ पे जीरो पुट किया तो y भी हमारे पास जीरो आ रहा है। इसका मतलब y axis को भी जो Curve है वो ओरिजिन पे मीट कर रहा है, ठीक है। इसका मतलब जो Curve है x axis y axis को केवल ओरिजिन पे ही मीट कर रहा है, है ना। अब हम निकालते हैं Astmptotes. अगर मैं t की वैल्यू ले लेती हूँ pi by two, pi by two देखिए यहाँ पे x को मैंने, अ, पाई, यहाँ पे t को पाई बाय टू पुट किया, x is equal to a sine square pi by two, value क्या आएगी, a ही आएगी। ओके, और यहाँ पे अगर मैं पुट करती हूँ y में a sine cube pi by two divide by cos pi by two, cos pi by two क्या होता है, जीरो, दिस बिकम्स इन्फिनिटी, यानी कि y के इन्फिनिटी वैल्यू पे मुझे x की फाइनाइट वैल्यू मिल रही है। दैट मीन्स हमारे पास Astmptotes आ रहा है parallel to y axis. Okay, therefore Astmptotes is parallel to y axis and Astmptotes क्या है, Astmptotes is equal to x equal to a. ये हमें Astmptotes मिल जाता है parallel to y axis. Alright, इसके बाद आप निकालेंगे special point. Special point means आप टेंजेंट फाइंड आउट करेंगे यहाँ पे, अ, parallel to x axis y axis. इसके लिए हमें क्या चाहिए, D Y by D x चाहिए। D Y by D x कैसा निकालोगे, D Y by D T divide by D x by D T. उसको आप जीरो पुट करेंगे, D Y by D x को जीरो पुट करेंगे, मीन्स यहाँ से आपको टी की वैल्यू मिलेगी। टी की जो वैल्यू आएगी उसको एक्स और वाई में पुट करेंगे, उस पॉइंट पे मुझे parallel to x axis tangent मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ से अगर आप सॉल्व करते हो D Y by D x को जीरो पुट करके तो टी की वैल्यू आएगी आपको, अ, जीरो मिलेगी यहाँ से, ठीक है। जीरो अगर मैं यहाँ पे पुट करूँ तो एक्स और वाई जो है वो भी जीरो आ रहे हैं। At t equal to zero, x equal to y equal to zero, इसका मतलब पैरेलल टू एक्स एक्सिस, अ, जो वो, अ, अ, Astmptotes कहाँ पे आ रहा है, ओरिजिन पे। तो ओरिजिन पे इसका मतलब ये हुआ कि अगर origin x axis become the tangent at origin for this curve and x equal to a, ये हमारे पास आया है इसका Astmptotes। X equal to a is Astmptotes. Alright, और अगर आप, अ, D Y by D x को इन्फिनिटी पुट कर रहे हो तो पैरेलल टू वाई एक्सिस आपको यहाँ से पता चल जाएगा। Curve को ट्रेस करना है, Curve हमारा ओरिजिन पे मीट कर रहा है, ये हम पता कर चुके हैं, सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस है, ये Astmptotes है, इसका मतलब Curve के ब्रांचेज जो है वो ऐसे ऐसे यहाँ पे इसके साथ साथ चलती रहेंगी, है ना। चलिए भी ओरिजिन पे मीट कर रहा है और एक्स एक्सिस टेंजेंट है, इसलिए ये इस टाइप का जो Curve बनेगा। और इसकी, अ, रीजन आप अगर देखें तो x की वैल्यू क्या दे रखी है, a sine square t, sine square t is less than equal to one, that means x की जो वैल्यू आएगी वो लाई करेगी जीरो से ए, क्योंकि ए यहाँ पे मल्टीप्लाई में है और इसकी वैल्यू मैक्सिमम वन हो सकती है। तो x जो है वो जीरो से ए इसके बीच में ही आपके पास लाई करेगा। यहाँ पे t कितना है, zero, and here t is pi by two. Okay, क्योंकि हमने जो ये पॉइंट फाइंड आउट किया था x इक्वल टू ए, ये हमने t is equal to pi by two point पे फाइंड आउट किया था, जो कि Astmptotes आ रहा था आपके पास x इक्वल टू ए। तो आपको ये रीजन फाइंड आउट करना है, दिस, इसको आप लिख सकते हो two and a, this the area, area is equal to two time zero to pi by two y into d x by d t into d t. Values put कीजिए और सॉल्व कीजिए इसको। Zero to pi by two y is a sine cube t divide by cos t and d x by d t two a sine t into cos t into d t. So आप इसको कट करेंगे और यहाँ से आ जाएगा टू फोर, कांस्टेंट बाहर ले लीजिए, four a square zero to pi by two sine raise to power four t d t. आप इसको रिडक्शन फार्मूला से भी कर सकते हो जो वैलिस फार्मूला होता है, और इसको आप स्क्वायर के स्क्वायर पावर करके भी कर सकते हो। देखिए लास्ट क्वेश्चन है, show that the area of the loop of the curve x equal to a sine two t y equal to a sine t is four by three a square. ये आपको लूप का एरिया फाइंड आउट करना है और इज एन Parametric Form में आपको इक्वेशन दे रखी है, तो इसको आप कार्टेशियन में चेंज कीजिए। सबसे पहला काम आपको यही करना है इसमें। तो x इज इक्वल टू, हम इन दोनों को डिवाइड कर लेते हैं, x by y is equal to a से कैंसिल हो जाएगा साइन टू टी, मैं लिख ही लेती हूँ एक बार, ए साइन टी, ए से कैंसिल, साइन टू टी की आइडेंटिटी अप्लाई कीजिए, two sine t into cos t divide by sine t, sine t sine t cancel, two cos t, two को आप इधर ले आइए, यानी कि x by two y is equal to cos t, और यहाँ से मेरे पास है y by a is equal to sine t for, for this, from this equation of the curve, है ना। तो इन दोनों इक्वेशन को स्क्वायरिंग एंड एडिंग कर लेते हैं, squaring and adding x square by four y square and plus y square by a square is equal to cos square t plus sine square t, ये बन जाएगा वन। इस तरह से आप टी को जो एलिमिनेट कर सकते हो और एक्स और वाई में आपको इक्वेशन मिल जाएगी यहाँ से, है ना। इसको आप जो हो वो एलसीएम ले सकते हो, x square into a square. अगर हम यहाँ पे एलसीएम अप्लाई करेंगे एंड ये आ जाएगा यहाँ पे four y raise to power four and ये मल्टीप्लाई हो जाएगा इधर जाके four a square into y square. आप जो लिख सकते हो a square x square is equal to four a square y square minus four y raise to power four and common आ जाएगा फोर वाई स्क्वायर एंड यहाँ से a square minus x y square. ये इक्वेशन आ जाएगी आपके पास Curve के इन द कार्टेशियन फॉर्म, है ना। अब आप इजीली इसको ट्रेस भी कर सकते हो और एरिया भी फाइंड आउट कर सकते हो। यहाँ पे सबसे पहले हम चेक करते हैं, इक्वेशन फर्स्ट ले लेते हैं इसको। सबसे पहले आप चेक करिए कि सिमेट्रिक किसके बन रहा है, तो यहाँ पर एक्स और वाई दोनों की इवन पावर चल रही है, so symmetric about both axis, about both axis, यानी एक्स एक्सिस के भी सिमेट्रिक जाएगा, वाई एक्सिस के भी सिमेट्रिक जाएगा। क्या ओरिजिन से पास कर रहा है, एक्स और वाई को जीरो पुट करते हैं, ओरिजिन से पास करेगा। Curve passes through origin and lowest degree term, यहाँ पे सबसे कम डिग्री की टर्म कौन सी है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, this is a square x square और यहाँ से आ जाएगा, अ, minus of four a square y square equal to zero. ये हम किस लिए लेते हैं, टेंजेंट एट ओरिजिन। तो लोवेस्ट डिग्री टर्म को मैंने जीरो, अ, इक्वल जीरो पुट, पुट कर दिया है, मुझे यहाँ से मिलेगा टेंजेंट एट ओरिजिन। मीन्स अगर मैं वाई ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा कॉमन निकाल के, वाई स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से one by four x square and y is equal to plus minus one by two x. तो यहाँ पे मुझे दो टेंजेंट मिल जाते हैं, y is equal to plus minus x by two. अगर दो टेंजेंट आ रहे हैं real and different tangent, that means जो आपके पास ओरिजिन है this is a node, origin is not, यानी कि ओरिजिन की नेचर आ रही है नोड टाइप में, ओके, क्योंकि दो टेंजेंट आ रहे हैं। अगर थर्ड हम निकालते हैं intersecting point, intersecting point means यहाँ से आप y को जीरो लेके चलिए, अ, इन, इन सारा काम अब हम फर्स्ट इक्वेशन से करेंगे भाई, ठीक है। अगर मैं y को जीरो पुट कर लेती हूँ तो x की वैल्यू पॉइंट अगर हमें चाहिए तो y को जीरो पुट किया हमने इन द फर्स्ट इक्वेशन, तो यहाँ से मुझे x square is equal to zero मतलब है कि x इक्वल टू जीरो। तो या इस x एक्सिस को केवल ओरिजिन पे मीट करेगा, Curve meet meets x axis at origin, okay. और अगर मैं x को जीरो पुट कर लेती हूँ, x को मैंने यहाँ पे जीरो पुट किया, देन y की वैल्यू आएगी यहाँ पे y square into a square minus y square is equal to 0, means y is equal to 0 and from this y is equal to plus minus a। तो y axis को ओरिजिन पे प्लस माइनस ए पॉइंट पे जो है वो मीट करेगा। मतलब कि अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करना चाहूँ तो x axis को केवल यहाँ पे मीट कर रहा है और y को, अ, जीरो ए पॉइंट, ये बनेगा जीरो ए और ये पॉइंट आ जाएगा जीरो माइनस ए। तो वाई एक्सिस को तीन पॉइंट पे मीट करेगा। ओके, तो ये आ रहा है आपके पास लूप जो हो सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस था, हमने स्टार्टिंग, अच्छा दोनों एक्सिस के बन रहे हैं, ठीक है, दोनों एक्सिस के सिमेट्रिक बन रहा है। और इसके बाद हमें चाहिए टेंजेंट एट दिस पॉइंट, क्योंकि यहाँ पे मुझे इन पॉइंट को शिफ्ट करना पड़ेगा हमें ओरिजिन पे। एक एक करके देख लेते हैं हम यहाँ पे, शिफ्ट जीरो ए एट ओरिजिन, और इसके लिए हमें क्या करना होता है, x को रखेंगे x minus zero, capital Y लेके चलेंगे y माइनस ए। तो यहाँ से स्मॉल x की वैल्यू और स्मॉल y की वैल्यू y प्लस ए आ जाएगी, है ना। ये आप पुट करेंगे in the equation first, x को स्मॉल x को रखेंगे capital X, means a square capital X square is equal to four into y plus a square, a square minus y plus a square, and इसको सॉल्व करेंगे then this becomes four into y plus a square and यहाँ पे आ जाएगा minus y square, a square से ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा टू ए वाई। अगर यहाँ पे मैं एक्स और वाई को जीरो पुट कर रही हूँ देन ये ओरिजिन से पास कर रहे हैं, then lowest degree term equal to zero put करेंगे तो सबसे कम डिग्री की जो टर्म आएगी दिस बिकम टर्म अगर आप निकालेंगे तो ये जाएगा y is equal to zero और y की वैल्यू हम वापस पुट करते हैं, कैपिटल uh, Y हमने लिया था y minus a, that means y minus a equal to zero means y is equal to a. Y equal to a हमारे पास जो वो आएगा टेंजेंट एट दिस पॉइंट, यानी कि ये आ जाएगा टेंजेंट। ओके, इसी तरह से इस पॉइंट को आप शिफ्ट करेंगे और एक टेंजेंट हमें यहाँ से मिल जाएगा। हमने यहाँ पे टेंजेंट निकाले थे ओरिजिन पे y equal to plus minus half x, तो यहाँ से आप इन टेंजेंट्स को भी ड्रॉ कर लीजिए एंड दिस इज, ये हमारे पास टेंजेंट आ गए हैं। और क्योंकि यहाँ पे नोड बन रहा है तो इस टा-, इस टाइप से ये जो है इसको यहाँ पे मीट करता हुआ ये बनेगा और सेम टू सेम यहाँ पे ये बनेगा। तो ये लूप आपके पास आएगा। और यहाँ पे आपको जो हो क्योंकि सिमेट्रिकल अबाउट बोथ एक्सिस है तो आप देख सकते हैं कि एक्स एक्सिस के जितना राइट में है, सॉरी वाई एक्सिस के उतना ही लेफ्ट में, और एक्स एक्सिस के अबव और बिलो सेम चल रहा है। और ये आपका जो है थोड़ा सा इसको ओरिजिन से पास करते हुए, इधर से सही नहीं आ रही है लाइन, ये टेंजेंट जाएगा भाई। सो अब हमें एरिया निकालना है इसका। तो यहाँ पे देखेंगे तो वाई एक्सिस जो एक्स एक्सिस है इसके ऊपर वाई की वैल्यू पॉजिटिव और इधर हमारे पास नेगेटिव चल रही है। तो ये जित वाई के सिमेट्रिक यहाँ पे हम ले लेते हैं वाई के लिमिट, तो हम यहाँ पे करेंगे two time area of loop is Two time zero to a, area of loop निकाल रहे हैं, वाई वेरी करेगा जीरो टू ए एंड जितना एक्स एक्सिस के अबव है उतना ही बिलो है, तो यहाँ पे हमारे पास दो टाइम आएगा और यहाँ पे आ जाएगा एक्स इंटू डी वाई। अब एक्स की वैल्यू निकालेंगे फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन से, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालिए, then put here zero to a four by two y square and a square into a square minus y square d y and complete root. So इसको सॉल्व करेंगे और आपको जो वो एरिया मिलेगा ऑफ दिस लूप। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम यहीं तक करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और नेक्स्ट लेक्चर में जो हो quadrature अगर कंप्लीट करवा पाए तो कंप्लीट ही करवा देंगे और ये चैप्टर जो आपका फिनिश। चलिए तब तक ट्राई कीजिए and thank you for watching my video. Bye.